CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
जैसे कोई सरकारी चीज़ है वो हर चीज़ प्राइवेट कर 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 देती है।
हम्म हम्म हम्म
और जैसे गाय की बात है तो हमारे यहाँ तो अभी तक है नहीं।
हम्म
और अगर हो जाएगी कोई फ़ायदा नहीं मिलता है उससे क्योंकि उसमें कोई कर्मचारी नहीं रहता है और अगर रहता भी है तो उसे तनख्वाह नहीं दी जाती है।
हम्म हम्म
मतलब फॉर्मेलिटी कर दी जाती है और कुछ नहीं है।
हम्म। आवारा पशु बाजार से कितना नुकसान होता है?
अरे वो तो वो ज़्यादा होता है। अब ये पशु हैंगे ये मक्का भी कम से कम हो गई हैगी और और भी फ़सलें परेशान हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो भी जानवर ढीले हैं गाय वगैरह इनसे बहुत परेशान हैं।
हम्म हम्म
बीजेपी को हमेशा वोट देते आए हैं, ठीक है।
हम्म।
और बीजेपी ने अभी तक तो कोई काम किया नहीं था।
चुनाव में किधर जाने की सोच रहे हैं? क्योंकि राजपूत समाज तो इधर ज़्यादातर भाजपा में जाता है, क्या वही रुझान है इस बार?
वो तो हमारी हमेशा से चल रहा है भाजपा में और अब अब तो मान लीजिए ऐसा है यहाँ पर कोई नेता आएगा विकास करेगा उसको उसी हिसाब से उसको वोट मिलेंगे।
हम्म। लोग जो बिल्कुल पूरी तरह से बीजेपी के साथ जाते थे, क्या हुआ? डिम्पल की तरफ क्यों, डिम्पल जी की तरफ क्यों सोच रहे हैं?
थोड़ा बहुत उनने काम करवाया ही है तब जा ही रहे।
अच्छा, काम करवाए गांव में।
हाँ।
ये बताओ, इतना बड़ा वो कहते हैं हमने राम मंदिर बना दिया अयोध्या में, उसके नाम पर वोट नहीं पड़ेगी?
उसके नाम पर अयोध्या में बनवाए तो हमारे यहाँ बनवा दिया उसने।
हम्म
हमारे गाँव में कुछ करवा दिया है।
हम्म। CCA में आपका स्वागत है। हम अभी मैनपुरी लोकसभा सीट के किशोरपुर गांव में हैं। ये गांव मुख्य रूप से एक राजपूत बाहुल गांव है। यहाँ फ़िलहाल जो प्रत्याशी है इस सीट से, सपा से dimpleyadav जी हैं, भाजपा से जयवीर सिंह जी हैं, बसपा से शिव प्रसाद यादव जी हैं। ये सीट फ़िलहाल यहाँ की जो सांसद हैं वो dimpleyadav जी ही हैं, जो फिर से यहाँ से लड़ रही हैं। ये सीट अक्सर एक सेफ सीट मानी जाती है सपा की, लेकिन हम पता करते हैं कि राजपूत समाज का क्या रुझान है इस तरफ। राजपूत समाज के भी यहाँ पर लगभग दो लाख वोट हैं, बहुत मायने रखते हैं। आइए पता करते हैं कि क्या, क्योंकि माना जाता है यहाँ पर एक तरफा ही राजपूत वोट भाजपा को जाते थे, क्या इस बार भी वही रुझान है या कुछ बदलाव है? आइए बात करते हैं। जी जी नमस्कार जी, आपसे शुरू करते हैं।
नमस्कार जी।
क्या नाम हुआ आपका?
संतोष कुमार।
संतोष जी, क्या करते हैं आप?
कृषि कर रहे खेती।
खेती करते हैं। बताइए, दस साल कैसे रहे हैं किसानों के लिए आप?
बढ़िया है किसानों के लिए।
हम्म। किस तरीके से बढ़िया है? क्या आय बदल बढ़ी है, क्या रेट बदला बढ़ा है, एमएसपी मिली है, क्या रहा है?
सब चीज़ों में बदलाव है।
हम्म।
हर चीज़ महंगाई में।
नहीं, महंगाई तो फिर बढ़िया नहीं हुआ ना फिर तो। <laughs>
अरे हर चीज़ महंगी बिक रही है, जब थोड़ी कोई चीज़ बिक रही है।
हाँ।
हाँ धान है गेहूँ हर चीज़ महंगी बिक रही है आलू महंगो बिक रहो।
हम्म हम्म हम्म। तो पहले से बेहतर रेट मिल रहा है।
हाँ गुंडागर्दी ख़त्म है।
हम्म। अच्छा, गुंडागर्दी खत्म है। तो ये बताइए, ये आपको किसान सम्मान निधि भी मिलती है?
जो दो हज़ार रुपये हर चार महीने आपको नहीं मिल रही है?
हमें तो नहीं मिल रही है। हमें जब पिताजी के नाम है ना खेती।
अच्छा, पिताजी के नाम है वो आ रही है। ठीक है, उससे कितनी मदद मिलती है आप लोग को?
दो हज़ार रुपये महीने मिलते हैं।
दो हज़ार चार महीने देते हैं।
चार
चार महीने। तो ये बताइए इधर बीजार वगैरह की कितनी दिक्कत है, क्योंकि जितना हम घूमते हैं लोग तो अक्सर बोलते हैं बीजार वगैरह बहुत तंग कर रहे हैं इधर।
और वो तो हर जगह ही है।
हम्म
जो थोड़ी के एक जगह हो वो तो हर जगह ही है।
हम्म
और फिर गवर्नमेंट थोड़ी लेके देते वो तो खुद दिले भाई किसान के
हम्म हम्म। तो मतलब आप इस सरकार से खुश हैं दस सालों से?
हम तो हमेशा ही है, हमेशा बीजेपी को जाओ वोट।
आप हमेशा। अच्छा ठीक है, आप पूरा बीजे
हमारा गाँव तो
हमेशा बीजेपी है।
इस बार भी बीजेपी है क्या सोच रहे हैं?
हाँ इस बार भी बीजेपी है हमेशा।
बीजेपी सोच रहे हैं। ठीक है, ये बताइए थोड़ा सा महंगाई, रोज़गार, इन सवालों पर कितना यहाँ पर काम हुआ है गांव में, कितने बच्चों की सरकारी नौकरियां लगी हैं या बाहर काम मिल रहा है?
नौकरियाँ तो किसी की नहीं लगी है ना कोई काम बहुत ज़्यादातर।
हम्म नहीं है इतना काम। तो फिर मतलब किस आ, उस उस किस चीज़ पर आपको लग रहा है बढ़िया काम हुआ है?
और हर जगह काम हो रहा बढ़िया। अरे हमारे गाँव में एक मना हो रहा अंत तो हो काम है हर जगह।
अच्छा अच्छा, आपके गांव में नहीं हुआ आप कह रहे हो, लेकिन आसपास हुआ है, ये यकीन है, और ये आपके गांव तक भी पहुंचेगा।
हाँ। जब हमारे गाँव में प्रधान नहीं कराए रहे हैं तो सब तो
अच्छा
प्रधान सीधे हो रहे हैंगे।
बड़ी सड़क बात दूर की बात है, प्रधान नहीं कराए रहे।
ठीक ठीक है, आइए और लोगों से भी बात करते हैं। नमस्कार जी, राम, क्या नाम हुआ जी?
नमस्कार जी। अनार सिंह जी।
अनार सिंह जी, आप भी किसान हैं?
हाँ जी साहब।
हम्म, यहाँ क्या गेहूं उगा रहे हैं?
हाँ जी। हाँ गेहूँ करते हैं, आलू भी होता है और धान भी होता है और मक्का भी थोड़ी बहुत हो जाती है।
हम्म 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 मक्का भी उगा रहे हैं।
हाँ।
दस साल कैसे रहे हैं किसानों के लिए?
बढ़िया रहे।
हम्म क्या बढ़िया रहा?
हाँ। क्या खेती बाड़ी से बढ़िया रहे, खूब फसल महंगी बिकी है और मतलब
हम्म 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 और लागत उस हिसाब से कम हुई है, जैसे मतलब उस हिसाब से ही लागत ठीक मतलब कम रही है और मुनाफा उतना हुआ है?
मुनाफा हुआ, लागत भी बढ़ के लगी है।
हम्म
हाँ और जो चीज़ हम ले रहे हैं उस वो भी महंगी मिली और हम बेच रहे हैं वो भी महंगी बिकी है।
हम्म हम्म तो मतलब आपको इतना नुकसान नहीं हुआ है?
हाँ। हाँ ज़्यादा नहीं हुआ है।
आवारा पशु बीजार से कितना नुकसान होता है?
अरे वो तो वो ज़्यादा होता है। अब ये पशु हैंगे ये मक्का भी कम से कम हो गई हैगी और और भी फसलें परेशान हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो भी जानवर ढले हैं गाय वगैरह इनसे बहुत परेशान हैं।
हम्म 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 हम्म
हाँ तो इनके लिए को, कोई रोक बांध नहीं है यहाँ पर।
हम्म चुनाव में किधर जाने की सोच रहे हैं, क्योंकि राजपूत समाज तो इधर ज़्यादातर भाजपा में जाता है, क्या वही रुझान है इस बार?
वो तो हमारी हमेशा से चल रहा है भाजपा में और अब अब तो मान लीजिए जो ऐसा है यहाँ पर कोई नेता आएगा विकास करेगा उसको उसी हिसाब से उसको वोट मिलेंगे।
हम्म तो ये बताइए, ठाकुर जयवीर सिंह जी यहाँ खड़े हैं भाजपा से, क्या आपका रुझान उसी तरफ है, आपको उम्मीद है वो विकास करेंगे, क्या सोच रहे हैं आप?
हाँ जी खड़े हैं। वो तो विकास तो ऐसा ही करेंगे।
आप ये बताइए कि अभी कभी भाजपा के यहाँ, क्योंकि आप लोग भाजपा गांव रहा है, भाजपा के नेताओं से कभी बात करी है कि ये बीजार का बहुत नुकसान हो रहा है, कुछ किया जाए इसका?
खूब बात करी लेकिन उन्होंने कोई बात नहीं सुनी हैगी।
नहीं, बात नहीं सुना।
नहीं कोई नहीं सुनी है।
तो फिर चुनाव में आप इस बार अगर कह रहे हो कि भाई ये नुकसान हो रहा है या ये कह रहे हैं रोज़गार भी कम मिला है, इस बार फिर से आप बीजेपी क्यों सोच रहे हैं या कुछ और भी सोच रहे हैं?
अब की बार और कुछ भी सोच रहे हैं।
अच्छा, ऐसा अभी तो आप कह रहे थे भाजपा पे ही जाता है ये गांव।
हाँ जी। हाँ, हमेशा से पहले से चला आ रहा है।
हम्म
हाँ, लेकिन अब और कुछ बात सोच रहे हैं कि जब विकास नहीं हुआ है पहले से, अब और कुछ सोचें तो विकास शायद है कि लोग करेंगे।
हम्म
हाँ।
तो किसकी तरफ सोच रहे हैं?
हाँ, तो अब देखो किसकी कितनी किन को आए सामने, वो तो फिर सोचेंगे।
हम्म यहाँ डिम्पल जी है और बसपा से भी वो यादव जी हैं, क्या उनमें से भी किसी को सोच रहे हैं या मतलब कुछ और ही देख रहे हैं?
हाँ। हाँ, देख रहे हैं कुछ और ही, अगर कोई आएगा विकास करेगा, अब सीधी सी बात, विकास हमारे यहाँ होगा तो वोट मिलेगा, नहीं तो बस घर बैठे हैं।
हम्म हम्म नहीं तो दस साल भाजपा का राज रहा है, आप लोग तो यहाँ भाजपा के समर्थ नहीं किया है।
हाँ, उन्होंने कोई विकास नहीं किया है, नहीं कोई नहीं किया है उनके।
हम्म आप तो कह रहे हो कि आपकी फसल अच्छे दामों पर बिक रही है आप।
हाँ, फसल बिक रही है लेकिन गांव का विकास नहीं।
फसल तो बे, बे थोड़ा ही करके देंगे फसल
अच्छा।
हाँ।
जब हम लागत लगाए रहे तो खेती में पैदा हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
जब बे थोड़े ही करके जन दे जाते हैं।
हम्म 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 अच्छा ये हम्म बता
हैं? खेती में खेती में जब अपन हम पैसा लगाए रहे मेहनत कर रहे हैं तो पैदा हो रहो खेती में।
हम्म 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 तो क्या इस बार ये बताइए कि आपका नाम क्या हुआ जी?
धर्मेंद्र सिंह।
धर्मेंद्र जी, यहाँ हम मतलब पश्चिमी यूपी से अगर आप देखेंगे उधर जो खड़ी बेल्ट है, जो खड़ी खड़ी बोली जहाँ बोली जाती है, वहाँ पर जहाँ गन्ना क्षेत्र जो है, मुजफ्फरनगर, शामली, मेरठ, गाज़ियाबाद, हर जगह बड़ी बड़ी पंचायतें हुई थी वहाँ राजपूतों की भाजपा के ख़िलाफ़। तो क्या उसका कोई असर इधर भी है या इधर उस तरह का असर नहीं है?
अब उस उधर का तो मैं नहीं बता सकते, हमारे यहाँ तो अभी असर है थोड़ा बहुत।
हम्म क्या असर है?
हाँ, अब बीजेपी से थोड़ा बहुत डंपल को मिलेंगे वोट।
अच्छा, ये पहली बार हो रहा है क्या?
हाँ हाँ, ये पहली बार
इतना क्या हुआ? लेकिन क्या आप लोग जो बिल्कुल पूरी तरह से बीजेपी के साथ जाते थे, क्या हुआ? डिम्पल की तरफ क्यों, डिम्पल जी की तरफ क्यों सोच रहे हैं?
थोड़ा बहुत वो इनने काम करवाया ये तब जाए रहे।
अच्छा, काम करवाया गांव में?
हाँ, जी ना यार, सीसी डलवा दी हमारी विधायक जी ने अभी।
क्या काम करवाया? अच्छा, ये किशनी विधानसभा के जो विधायक जी हैं, अच्छा, ब्रजेश कठेरिया जी ने वो काम किए हैं इधर।
हाँ हाँ, ब्रजेश कठेरिया। हम्म
अच्छा, और भाजपा के जो आसपास के जो बड़े नेता हैं वो कुछ काम करने आते हैं?
काम कुछ करने तो ये गली पड़ी तो है ऐसी, कुछ काम करते तो फिर क्या।
हम्म तो ये बताओ,
हमने तो पहली बार ये सोचा है ना, अभी तक उन भाजपा ही को वोट दिया है।
अच्छा, पहली बार कुछ और सोच रहे हैं।
हाँ,
ये बताओ, इतना बड़ा वो कहते हैं हमने राम मंदिर बना दिया अयोध्या में, उसके नाम पर वोट नहीं पड़ेगी?
उसके नाम पर अयोध्या में बनवाए तो हमारे यहाँ बनवा दिया उसने, हैं?
हम्म हम्म हम्म
हमारे गांव में कुछ करवा दिया है।
हम्म आइए थोड़ा और लोगों, गांव के लोगों से बात करते हैं। नमस्कार जी, राम राम जी। क्या नाम हुआ जी आपका?
हमारा नाम कुलब सिंह है।
कुलब सिंह जी। क्या आप भी खेती करते हैं, क्या करते हैं?
बस खेती बाड़ी है और कुछ नहीं।
हम्म ये बताओ, बच्चों की यहाँ पर गांव में कितने लोगों की सरकारी नौकरियां वगैरह लगी हैं इस बार?
सरकारी नौकरियां तो बहुत कम हैं और लोधी समाज में अच्छे बच्चे पढ़ाई लिखाई नहीं पाते, सबसे बड़ी बात तो ये है।
स्कूलों में कोई सुधार नहीं आया है इधर?
सुधार है लेकिन आगे इंटर बीए के बाद जो आगे पढ़ाई होती है उनमें मतलब कम पढ़ाई लिखाई पाते हैं लोग।
हम्म। कॉलेज वगैरह नहीं बने इधर? तो क्या सोच रहे हैं फिर इस बार चुनाव में कि आप खेती के लिए कैसे रहे हैं? आपके भी उतनी मतलब कोई कह रहा है कि अच्छा रहा है, कोई कह रहा है नहीं बीजार वगैरह से बहुत दिक्कत रही है, क्या रहा है आपका?
अब दिक्कत तो है, लेकिन किसान आदमी जो छोड़ रहा है और दूसरे लोग पार्टी थोड़ी छोड़ रही है ना, सपा बीजेपी छोड़ रही है ना सपा छोड़ रही है, किसान ही छोड़ रहा है इस चीज़ को।
हम्म। हम्म। नहीं बट पहले तो कानून कुछ बदले हैं ना यहाँ नई सरकार आने के बाद, जिसकी वजह से बीजार काफ़ी घूमे हैं यहाँ पर।
हाँ, कानून बदले हैं, कहीं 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 मतलब गौशाला बन गए हैं, कहीं नहीं बन पाए हैं।
हाँ। हम्म, नहीं बन पाई। तो आपके यहाँ बनी है गौशाला?
हमारे यहाँ नहीं बन छना ग्राम सभा में बनी है।
हम्म। हम्म, तो उससे कुछ फ़ायदा हुआ है अभी या?
अब फ़ायदा यहाँ ना है तो वहाँ तो हुआ है।
अच्छा, आप कहाँ जा रहे हैं चुनाव में इस बार?
हम तो चुनाव में जो पीछे चुनाव चला गया उससे चला ही गया।
हम्म।
अब सुकून है कि रात को शाम को सो गए, भैंसिया बंधी है तो सवेरे बंधी है। और और पीछे सरकार में ये भैंसिया घोड़े से बांध ली तो साले वो खोल ले गए और उन्हीं पर उन भी खुलवाई, उन पर ही लदवा ले गए।
मतलब आप कह रहे हो कि तो कानून व्यवस्था सुधरी है आप कह रहे हैं।
हाँ, कानूनी व्यवस्था में सुधार है।
हम्म। हम्म। हम्म, तो आप तो हम्म।
और बहन बेटी अगर जा रही है तो उसके लिए बिल्कुल मतलब सुरक्षित आई हो गई।
हम्म। हम्म।
बच्चा नई मोटरसाइकिल लेके गया तो पीछे की सरकारों में शाम को वापस आ गया या नहीं आया।
हम्म। तो ये बताओ कि फिर इस बार चुनाव में आप क्या सोच रहे हैं? आप ठाकुर जयवीर सिंह के साथ बीजेपी की तरफ?
अरे भाई, हम तो जैसे थे वैसे ही हैं।
बीजेपी के साथ, ठीक है। ये बताओ, जैसे कह रहे हैं इस बार गांव में, आसपास के गांव में राजपूत समाज पहले एक तरफा जो भाजपा में जाता था, कह रहे हैं इस बार शायद बदलाव होगा उसमें, थोड़ा होगा इस बार।
थोड़ा बहुत तो बदलाव होता ही है, क्या करो।
कितना होगा आपके हिसाब से?
हमारे हिसाब से वही मान ले एक हज़ार में दो सौ के आसपास मान लो कटौती के हिसाब।
मतलब बीस एक परसेंट का वोट बदलेगा इस बार, ठीक है। और किसी से बात हो सकती है जी? आ जाओ जी।
अब बीजेपी ने मतलब काम जैसे मतलब ब्लॉक है, उन्होंने एक नाला बनवाया, लेकिन वो समाज ने ही मतलब गहराई में जब जो खोद रहे थे वो गहराई में दबा दो, उससे कोई स्वार्थ ना हुआ।
हम्म।
फिर सौ मीटर डेढ़ सौ डेढ़ सौ मीटर उन्होंने एक सीसी बनवा दी। अब और प्रधान बनवा रहे हैं सीसी।
गांव में आप देख पा रहे हैं माहौल थोड़ा बटा हुआ है। आइए साहब, दो मिनट बात होगी है? हम आते हैं आपके पास।
वैसे खाने पल्ले नहीं पड़ो कोई ऐसा बात करे बताओ।
नहीं नहीं, चुनाव के बारे में बात कर रहे हैं। बता, क्या नाम हुआ आपका?
राम लड़े थे राम लड़े थे जी हाँ।
हाँ जी, राम रते। राम रते क्या करते हैं जी? किस खेती बाड़ी करते हैं, किसान हैं।
खेती बाड़ी करते हो क्या?
आपका ट्रैक्टर तो हम देख रहे हैं। तो कैसे रहे हैं दस साल आप लोगों के लिए, किसानों के लिए यहाँ?
हाँ, किसान के बढ़िया रहा।
हम्म, क्या बढ़िया रहा?
सब चीज़ बढ़िया रहा है।
अच्छा, कुछ बताइए, मतलब क्या बीजार जो लोग कह रहे हैं उससे थोड़ा परेशान है, वो कम हो रहे हैं, उतने ही हैं या?
उतने का कम हो रहे।
कम हो रहे? कहाँ कम हो रहे, कैसे, क्या गौशाली बनी है, क्या हुआ है?
सब चीज़ बनी गौशाला का बनी।
कहाँ बनी है?
अच्छा ठीक है। हाँ जी, नहीं बनी है क्या?
कहाँ बनी है ना।
तो ये तो कह रहे हैं बीजार कम हो गए।
कहाँ हो गई?
क्या नाम हुआ आपका?
नवी चंद्र नवी चंद्र
हाँ जी, नवी जी, आप भी, नवीचंद जी आप भी किसान ही हैं?
जी।
अच्छा, क्या आपके कैसे अनुभव रहे हैं दस सालों में?
दस देखो वो सरकार तो ठीक है ठीक है और मतलब वो युवाओं के बारे में नहीं सोचती है ठीक है और जे जैसे कोई सरकारी चीज़ है वो हर चीज़ प्राइवेट कर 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 देती है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और जैसे गाय की बात है तो हमारे यहाँ तो अभी तक है नहीं।
हम्म
और अगर हो जाएगी कोई फ़ायदा नहीं मिलता है उससे क्योंकि उसमें कोई कर्मचारी नहीं रहता है और अगर रहता भी है तो उसे तनख्वाह नहीं दी जाती है।
हम्म हम्म
मतलब फॉर्मेलिटी कर दी जाती है और कुछ नहीं है।
हम्म हम्म
और हमारे यहाँ पे इतना बड़ा में हो गया है। बीजेपी को हमेशा वोट देते आए हैं, ठीक है।
हम्म
और बीजेपी ने अभी तक तो कोई काम किया नहीं था।
अच्छा।
और पिछली बार जो इलेक्शन हुआ था उपचुनाव वाला तो उसमें हम लोगों ने कुछ इसमें बंटवारा किया तो बीजेपी ने भी काम किया है और सपा ने ये ये जो रोड, ये चिक रोड है जी आर सी पड़ी है, ये सपा ने डलवाई है।
हम्म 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 हम्म।
तो इसमें मतलब जो जहाँ देगा वो उसकी तो कोई कह नहीं सकता हूँ, पर हम लोगों को तो विधायक जी ने जी काम दिया तो हम तो विधायक जी
यहाँ तो सपा के ही विधायक है ना आपके कृष्ण से। तो ये बताइए फिर चुनाव में इस बार लोकसभा में क्या लग रहा है, क्योंकि एक तरफा तो राजपूत समाज आपके गांव का तो एक लग नहीं रहा है, जैसे पहले तो एक तरफा होता था।
था।
हाँ, तो आपको क्या लग रहा है इस बार, आप कहाँ जाने की सोच रहे हैं अगर मैं पूछ सकता हूँ?
बट बट रहा है अब की बार, बट रहा है।
बट रहा है। आप भी बटने वालों में से हैं या
ना हम तो मतलब हम तो सपा की ओर से हैं, हम तो सपा की ओर हैं।
आप सपा की ओर हैं? अच्छा, इस बार भाजपा नहीं सोची।
नहीं नहीं नहीं।
तो ये बताइए, लेकिन राजपूत समाज तो जो एक तरफा भाजपा में जाता था, क्यों बट रहा है इस बार?
अरे thakur से भी कोई फ़ायदा थोड़ी नहीं है, हैं?
हम्म
अगर जैसे साख होता तो कोई बात अल, वो अलग थी, अब thakur से कोई फ़ायदा तो नहीं है, वो खुद लूटते हैं।
हम्म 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 हम्म।
जो लुटा है वो जानता है, जो लुटा नहीं वो उसे क्या मालूम है।
तो आप कह रहे हैं आप खुद लुटे हैं वहाँ से, कैसे?
हम लुट चुके हैं। कैसे कहा, मतलब मेरा रोड के किनारे खेत था, अब मतलब उन्होंने कहा कुछ और किया कुछ हमारे साथ।
हम्म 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 हम्म, मतलब किस तरीके का छल हुआ आपके साथ, मैं पूछ।
अब जे जे चीज़ें मत पूछो।
अच्छा चलिए, ये कुछ अंदरूनी, लेकिन ये बताइए कि चलिए आप कह रहे हैं कि जो वादे किए गए पूरे नहीं हुए, ये साथ में ये भी बताओ क्योंकि आप रोज़गार की बात कर रहे हैं और ये जो अभी पेपर लीक हुआ है, उनहत्तर हज़ार नौकरियों के लिए पुलिस में लोगों ने भर्ती के लिए अप्लाई किया, या फिर अग्निवीर जो चार साल की, मतलब आर्मी में अब जो अप्लाई करते हैं वो चार साल की स्कीम आ गई है अग्निवीर, उस चीज़ को लेकर यहाँ कितनी बातचीत है, नाराज़गी है, खुशी है, क्या लोगों में कुछ बातचीत?
अरे हमारे गांव के तो ये इतने पढ़े लिखे नहीं है एक भी <laughs> जो मतलब जे भर्ती देख सकें, एक भी नहीं पढ़ा लिखा।
हम्म हम्म
जो हमारे गांव में तो सिर्फ इतना जानते हैं एक दूसरे को काटना और कुछ नहीं जानते हैं।
तो स्कूल कॉलेज वगैरह नहीं है इधर?
स्कूल कॉलेज हैं हैं तो खैर ज़िला तो पास में ही है हैं तो पास में ही सब।
हम्म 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 तो जा नहीं रहे बच्चे पढ़ने ज़्यादा?
जा क्या रहे हैं वो मतलब जाएँ तो भी कोई फ़ायदा थोड़ी नहीं है वो तो चुंगाई तो वैसे ही चुंगाएँगे।
मतलब बुरा हाल है क्या वहाँ?
बस।
अच्छा, तो साहब आप बताइए, आपके लिए तो बढ़िया रहे दस साल आप कह रहे हैं, तो आप कहाँ जा रहे हैं इस चुनाव में?
अब जैसे खादी थी खादी डी ए पी बोरी पहले दस साल पहले कितनी थी?
हम्म पचास किलो का जो चालीस किलो कर दिया है।
वो तो वो तो किया ही है।
हाँ हाँ, यूरिया का पचास किलो से दस किलो कर दिया है और रेट वहीं पर ही है।
और जैसे यूरिया है वो। हाँ you यूरिया मतलब रेट वही है और काट मतलब <laughs> वज़न कम कर दिया है।
हम्म हम्म
और भाई डी ए पी पे
अच्छा चलिए, जाते जाते बता तो दीजिए कहाँ वोट कर रहे हैं।
अरे इतना टाइम हमारे पास ना है तो हम बता
क्या बोले? हाँ जी, आप कह रहे थे।
अब अब हमसे मत कब और
चलिए नहीं, बाकियों से तो बात हो गई, सबसे बात हो गई, आपके पास एंड में ही आए हैं, फिर ख़त्म करते हैं फिर।
सबसे होगी बात।
हाँ जी, खाद का आप बता रहे थे,
चलो सही है। खाद का क्या वही है मतलब महँगाई कर दी है खाद पर।
महंगाई कर दी है काफ़ी। राजपूत समाज इस बार कई जगह जहाँ पर हम मतलब मुजफ्फरनगर, शामली या कैराना लोकसभा या गाज़ियाबाद, मेरठ, कई जगह इस बार राजपूत समाज बटा हुआ लग रहा है। जहाँ एक तरफा माना जाता था कि राजपूत समाज एक तरफा भाजपा के पीछे जाता है, हाथरस में भी जहाँ हमने बात करी, इस बार थोड़ा सा एक बिखराव नज़र आ रहा है और यही कहानी यहाँ की भी मैनपुरी सीट की भी लग रही है। क्या यही कहानी आगे भी रहेगी? अब हम यहाँ से जा रहे हैं बदायूं, हमारे चुनावी सफ़र में हमारे साथ जुड़े रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।